असलाम अलेकूल शैनास की दुनिया में आप सबका स्वाबत है और आप सबको जुमा मुबारब हो आज जुमा है तो मैंने सोचा कि आप लोगों से एक वजीफा शेयर करूँ मुझे भी कहीं से पता चला है इसलिए मैंने सोचा कि आप सकते साथ में शेयर करूँ जैसे के आज कल बहुत ये सब चला है के लोग कोई भी किसी को तक्लीफ पहुचाने के लिए जाजू दोना करते हैं गलत चीज़े करते हैं तो उसके लिए मैं आज आज आपको एक वजीफा बता रही हूं तो वजीफा ये है यह 313 मर्थबह आपको पढ़ना है या मून तकीम हूं मैं फिर से बोल नहूं हूं, या मून तकीम हूं 313 मर्थबह पढ़ना है आगे पीछे गुरुष शेरीफ 1111 मर्थबह आपको जो भी जुरु शरीफ आता हो आपको पढ़ सकते हैं लेकिन जहां को हो सके आप अगर जुरु दिबराहिम पढ़ेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा अगर आपको उनको जुरु दिबराहिम नहीं आता है तो आप कोई भी जुरु शरीफ पढ़ सकते हैं और पहले ग्यारा मर्तबा जुरु शरीप पढ़िये, फिर तीन सो तेरा मर्तबा या मुंतकिमु पढ़िये, फिर ग्यारा मर्तबा या जुरु शरीप पढ़िये, ये पढ़कर के आप जुआ कीजिए, कि जो कोई भी आपको तक लिए पोचा रहा है, या कुछ ऐसा कर रहा ह ये ल्ला उससे मेरी हुपाज़त करे ये ल्ला का वजीफा है और ये वजीफा को आपको तीन जुमा तक करना है मैं तो हर जुमा पढ़ती है लेकिन आप अगर हर जुमा नहीं पढ़ना चाहते हैं तो आप इसको कंटीनूस तीन जुमा जरूर पढ़िए ये तीनों जुमा आप पढ़ोगे लगाता है तो इंशालला आपकी हर परेशानिया दूर हो जाएगी पस यकीदा रखिए और इसको वजीफों को कीजिए और हर तीन जुमा तक पढ़िए और देखिए इंशालला आपकी जो तक्रीफे हैं जो भी कढ़ी पर इंशालला आप इसको ढूर कर देगे और नमास पढ़िए त्सदी देखो कोई बी वजीफा बिना नमास की पुराणी होता तो आपके इसेघ्ला होता है आप सोचेख़े कि वजीफा कर लेकिन आपको नमास का पाद oppression नमास की था खुआ लिगी टो मेरे मतलब था किम इसी ने सो हुआ कि आप कर समय करती हुँ में भी पढ़ती हूँ तो आप लोग भी कीजिए तो चलिए आप सब लोग तो जुमा मुबार्थ हो आप सब लोग बहुत अच्छे रहेंगे खुश रहें और मेरे चैनल के सब्सक्राइब कीजिए लाइट कीजिए शेर कीजिए तो चलो अल्ला हाफीज और सब फुच्छ म मुबार्थ इंशालला आप सब लोग बहुत अच्छे रहेंगे बहुत उच्छे रहेंगे आमीन